साथियों, आपको इस टमाटर के पौधे में इस तरीके से आपको रस्सी लगाना है। यहाँ पर एक गट्ठी मारना है और इतना एक बार फिर एक गट्ठी मारना है, नहीं थोड़ा सा उसमें गैप रखने, रख देना है। और उसकी मेन शाखा जो है उसमें रस्सी लपेटते हुए इस तरीके से ऊपर तक आपको चले आना है, जिसमें टमाटर लगे हुए हैं उसी रस, उसी तने में आपको रस्सी लपेटते हुए आना है और इस तरीके से घुमाते हुए ऊपर तक आपको रस्सी लपेट लेना है बढ़िया से। और <clears throat> देखिए दूसरी शाखा में भी टमाटर लदा हुआ है, तो यहाँ पर भी एक गट्ठी मारते हैं, उसके बाद फिर दूसरी गट्ठी और उसके बाद फिर उसकी शाखा में भी इस तरीके से जो है रस्सी लपेट लेते हैं चारों तरफ। चारों तरफ आराम से रस्सी आपको लपेट लेना है। तो और उसके बाद दोनों रस्सी हम इकट्ठा करके नीचे से हाथ लगा के पेड़ को सीधा कर लेते हैं। देखिए इस तरीके से, देखिए इस तरीके से आप अगर रस्सी लगाते हैं तो आपका एक भी पौधा टूटेगा नहीं, इसमें ज़्यादा फल लग गए हुए लग गए हैं। और ज़्यादातर लोग क्या करते हैं, रस्सी को ऊपरे सिरे में बांधकर, पौधे के ऊपरे सिरे में बांधकर रस्सी को खींचते हैं तो पौधा वहीं से कट जाता है, क्योंकि उसके पास ज़्यादा फल लगे हुए हैं और लोड ज़्यादा है तो रस्सी वहीं वहीं से पौधे को काट देती है। तो इस तरीके से अगर आप नीचे से ही रस्सी लपेट कर ऊपर तक लाते हैं तो आपका पौधा सीधा हो जाएगा और उसका वज़न हर एक मोड़ पर बढ़ जाएगा जहाँ जहाँ से रस्सी घूमी हुई। देख लीजिए कितना बढ़िया से पेड़ खड़ा हो गया। और जो देखिए जो ज़मीन पे पत्ती टच हुई थी सारे पत्ती सूख गई है। इस तरीके से आपका फल भी सड़ जाता। दूसरा पौधा मैं आपको बता दे रहा हूँ आपको कैसे बांधना है जो ज़्यादा फल लगा हुआ है और इसका एक शाखा नीचे तर, नीचे की तरफ घूम गया है, तो इसमें भी आपको देखिए सीधा करने के लिए ये रस्सी घुमा लेना है चारों तरफ और इसको भी आपको ऊपर सीधा करके और इसे ऊपर जाके जो हमने रस्सी तार लगाया है उसमें बांध देता हूँ। तो ये जानकारी दोस्तों आपको कैसे लग रही है प्लीज़ हमें कमेंट करके बताइएगा। अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और अपने किसान भाइयों के साथ भी इसे ज़रूर भेजिएगा। नमस्कार।